सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। अभी जो कथा गुरुजी वाच रहे हैं, उसी कथा में गुरुजी ने दो पत्रों का वर्णन किया। एक एक दिन एक एक पत्रों की जानकारी दी कि किस प्रकार से पंद्रह वर्षों बाद और ग्यारह वर्षों बाद एक माता बहन की झोली भरी और उन्होंने केवल एक ही उपाय किया था, बस विश्वास रख के किया था उपाय और उनकी झोली भरी। एक माता की झोली पंद्रह साल बाद भरी और एक माता की झोली ग्यारह साल बाद भरी। इसलिए यह अंतिम मौका है, अंतिम समय है आपके लिए भी कि आप गुप्त नवरात्रि के आखिरी दिन ये उपाय कर लीजिए, छः बजे से पहले पहले कर लीजिए, क्योंकि यदि छः बज जाती है उसके बाद में फिर आप ये उपाय नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे उसकी जानकारी हम आपको आगे वीडियो में देंगे। पर सबसे पहले जो पत्र पढ़ा था गुरुजी ने, उस पत्र की हम आपको जानकारी देते हैं।
तो जो पहला पत्र था वो आया था मिंटी देवी जी का, जिनको पंद्रह वर्षों से संतान की प्राप्ति नहीं हो पाई थी।
तो पत्र क्या था?
पंद्रह वर्ष निकल गए, उनको संतान प्राप्त नहीं हो पाई। उन्होंने हर एक डॉक्टर को दिखाया, जिस जिस डॉक्टर के बारे में किसी व्यक्ति ने बताया उसे एक हर एक डॉक्टर को दिखाया, क्योंकि संतान प्राप्ति की इच्छा हर स्त्री की होती है। हर स्त्री चाहती है कि मुझे संतान की प्राप्ति हो, मेरी गोदी भी भरे, पुत्र प्राप्ति हो, पुत्री प्राप्ति हो, तो सभी माताएं बहनें चाहती है और वह यही मन से चाहती है कि हमें संतान प्राप्त हो जाए। उन मिंटी देवी जी ने भी यही चाहा, लेकिन उनको संतान प्राप्त नहीं हो पाई। उसके बाद में किसी ने बताया कि नारियल को गोदी में झिलवाने से संतान प्राप्त हो जाती है, तो उन्होंने कहा ठीक है, एक बार ये प्रयास भी करके देख लेती हूँ। तो उन्होंने अपनी गोदी में इतने नारियल जलवा लिए कि घर में नारियल का ढेर लग गया। उसके बाद में किसी ने उनको बताया, और बताया भी कैसे कि वो एक बार अपने घर के बाहर झाड़ू लगा रही थी, तो किसी ने पूछा कि क्या तुम्हारे संतान नहीं है? तो उन्होंने बताया कि मेरे संतान नहीं है, पंद्रह वर्ष से ज़्यादा हो चुके हैं, मुझे संतान प्राप्त नहीं हो पाई। तो बोले एक गुरुजी है जिनका नाम है पंडित प्रदीप जी मिश्रा, जो कि अपनी कथा वाचते हैं शिव महापुराण और उसमें उपाय बताते हैं। संतान प्राप्ति के लिए भी वो उपाय बताते हैं, तुम वो कथा सुनो, उपाय करो, तुम्हें निश्चित रूप से संतान प्राप्ति होगी। तो उन्होंने आस्था आस्था चैनल लगाया जिस पे गुरुजी की कथा सुनी पहली बार। पहले तो उनको लगा कि शायद ऐसे ही होगा कि उपाय करने से कोई संतान प्राप्त हो जाती है, पर फिर जब गुरुजी की कथा सुनी और कथा सुनने के बाद तीन कथा उन्होंने लगातार सुनी, आसन लगाकर टीवी के सम्मुख में बाबा से प्रार्थना करी। जब जब गुरुजी श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र बुलवाते हैं और अपनी कामना बोलने के लिए बोलते हैं, फिर उन्होंने ये उपाय करा। कौन सा उपाय? सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय करा। सफ़ेद आंकड़े की जड़ को अपनी कमर पे बांधा और तीन महीने बाद
उनका गर्भ ठहरा, गर्भ ठहर गया और उनको गर्भ पूर्ण प्राप्त हुआ। सत्रह फरवरी 2023 को उनको पंद्रह वर्षों के बाद, सोलह वर्ष ही मान लीजिए, क्योंकि एक साल गर्भवती हुई, उपाय किया, वो सारा समय मानकर लगभग सोलह सत्रह साल बाद उनको संतान की प्राप्ति हुई, वंश की वृद्धि हुई। अब अगला जो पत्र आया था, अगला पत्र था जिसमें नाम नहीं लिखा था, केवल पत्र की जानकारी थी। किसी माता ने लिखा था कानपुर से और बताया कि गुरुजी मेरी भाभी को कई वर्षों से संतान नहीं हो रही थी। पहले तो दो साल और सबके दो साल ही ऐसे निकल जाते हैं, शादी के बाद पता ही नहीं पड़ता। फिर चार साल निकल गए, पाँच साल निकले और गिनते गिनते ग्यारह साल निकल गए। हर जगह दिखाने के बाद भी उनको संतान की प्राप्ति नहीं हुई। फिर मैंने अपनी भाभी को बोला कि भाभी, सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय जो कि गुरुजी बताते हैं शिव महापुराण में, एक बार आप वो करके अवश्य ही देखो। उन्होंने उस उपाय को किया और गुरुजी कहते हैं कि जब सफ़ेद आंकड़े की जड़ का उपाय करो, प्रतिदिन जल समर्पित करते रहो। जब जल समर्पित करने के बाद में आपको एक बेलपत्र समर्पित करके भी खाना होता है। तो फिर वो प्रतिदिन जल समर्पित करती रही और बेलपत्र खाती रही। तीन महीने गुजर गए सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय किए हुए, पर उनको संतान प्राप्त नहीं हुई, गर्भवती वो नहीं हो पाई। जैसे कि कुछ माताएँ बहनें जब उपाय करती हैं, एक बार दो बार उपाय करने के बाद में सफल नहीं होता तो वो यही कहती हैं कि भैया मेरा उपाय सफल नहीं हुआ, मैं क्या करूँ। तो उनकी भाभी ने भी उनसे कहा कि ये उपाय तो सफल नहीं हुआ, अब बताओ मैं क्या करूँ। तो उनकी भाभी ने वही कहा जो गुरुजी अपनी शिव महापुराण की कथा में हमेशा ही बोलते हैं। और वो क्या बोलते हैं, जब यदि आप एक ही स्थान पर लगातार खड्डा खोदते रहते हो तो उसमें से जल अवश्य ही निकलता है। यदि उपाय सफल ना हो तीन महीने के बाद भी तो भी दोबारा से उपाय करो, साथ में जल चढ़ाते रहो महादेव को, बेलपत्र खाते रहो शिवलिंग पे समर्पित करके जल चढ़ाते रहो, बेलपत्र खाते रहो। तो उन्होंने यही करा, जल चढ़ाती रही, बेलपत्र खाती रही। कुछ महीने और गुजरे और वह गर्भवती हुई। गर्भवती होने के बाद में उनको पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई, वो भी बारह वर्षों के बाद। तो इस प्रकार से ये दोनों माताओं को संतान प्राप्ति हुई। आपको भी संतान प्राप्ति अवश्य ही होगी। अब कल आखिरी दिन है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, कल आखिरी दिन है और उसके बाद गुप्त नवरात्रि समाप्त हो जाएगा। तो गुप्त नवरात्रि समाप्त होने से पहले और शाम के छः बजने से पहले पहले ये उपाय कर लो। दो शिवलिंग वाला उपाय मैंने आपको पूरा करके दिखाया है, वो आपको मिल जाएगा।
ये उपाय मनोकामना पूर्ति है और आपको तो संतान की ही प्राप्ति है, संतान की ही आवश्यकता है, संतान की ही कामना है, तो आप क्यों नहीं कर रहे ये उपाय? जरूर कीजिए उपाय। यदि मान लो शिवलिंग नहीं बना सकते तो जो आपके घर में बेलपत्री का वृक्ष हो उसके नीचे की मिट्टी उठाकर वहीं पर शिवलिंग का निर्माण करके पूजा कर लो। ये नहीं कर सकते तो अगर बेलपत्री का वृक्ष नहीं है तो घर में कोई ना कोई वृक्ष तो हो गया। चलो वृक्ष भी नहीं है मान लिया, आपके घर में गमला तो होगा कोई, आपने छोटे पौधे तो लगा रखे होंगे, बस तुलसी छोड़ के किसी भी पौधे में जो गमला आपने बना रखा हो वहीं की मिट्टी उठाओ, शिवलिंग का निर्माण कर लो। उससे छोटा सा शिवलिंग, अगर आप पूरा शिवलिंग नहीं बना सकते ना तो केवल जो भगवान शंकर का लिंग स्वरूप है उसको ही बना लो। वो बना के साथ में मिट्टी का एक छोटा सा टुकड़ा या ढेला रख दो ताकि वो माँ जगत जननी माता पार्वती का स्वरूप हो जाए। और बस फिर पूजा कर लो अच्छे से, दीपक प्रज्वलित कर लो, नौ लाल पुष्प और पांच सफ़ेद पुष्प समर्पित कर दो बाबा को। आपके मन, अपने मन की अभिलाषा रखकर, अपने मन की कामना कर कर, अपने मन की बात बोलकर समर्पित करो। और उसके बाद में आपको क्या करना है, जब ये दोनों दीपक ठंडे हो जाए उसके बाद में आपको जल समर्पित कर देना है। बस इतना सा कार्य करना है। करो ये उपाय, बाबा आपको निश्चित रूप से ही संतान की प्राप्ति अवश्य ही कराएगा। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्याम। हर हर महादेव।